दोस्तों, अगर आप railway exam, NTPC plus group D exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये स्पेशल बुक ये आपके लिए है। और स्पेशल क्यों है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें फुल सिलेबस वाइज जो है कंटेंट पूरा कवर किया गया है। इसमें 4000 प्लस क्वेश्चन आंसर आपको मिलते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे, साथ में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें सोल्यूशन के साथ दिया गया, ट्रिक के साथ। सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसमें आपको फ्री मॉक टेस्ट दिया गया, ट्वेंटी से टेस्ट इसमें दिया गया है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी पिछले वर्षों में जो पूछे गए रेलवे एग्जाम में, वो भी इसमें शामिल किया गया है। और दोस्तों, इसमें खास ये है कि मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की बुक है। ये ऑफर चल रहा है कुछ दिनों के लिए। आप हमारे सब्सक्राइबर हैं, Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए बुक वैसे सिक्सटी रुपीज़ की थी, लेकिन आपके लिए थर्टी फाइव रुपीज़ की है। थर्टी फाइव रुपीज़ में इतना अच्छा कंटेंट दोस्तों आपको कोई प्रोवाइड नहीं करेगा, इसलिए आप इस बुक को ज़रूर परचेज़ कर लें। परचेज़ कैसे करेंगे, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। और ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी, तो आपको जो भी लैंग्वेज रहे वो आप देख सकते हैं। हिंदी प्लस इंग्लिश में काफ़ी अच्छी बुक है, कम प्राइस में आपको इतना अच्छा कंटेंट मिल रहा है, आप ज़रूर परचेज कर लें। किसी तरह क्वेरी है आपको तो उस, आपको इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर भी मिल जाएगा, उस नंबर पे भी आप कॉल करके क्वेरीज को अपना पूछ सकते हैं, ठीक है। Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 19 मार्च और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में मनोहर पर्रिकर जी का निधन हो गया है, वो किस राज्य के मुख्यमंत्री थे? दोस्तों वो स, वो थे गोवा राज्य के मुख्यमंत्री। देखिए दोस्तों, गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर जी का 17 मार्च को निधन हो गया है पणजी में। और वे दोस्तों फरवरी 2018 में अग्नाशय के कैंसर का उनको पता चला था। और आपको बता दें दोस्तों कि उन्होंने अक्टूबर 2000 से फरवरी 2005 तक और मार्च 2012 से 2014 तक गोवा के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया है। और 2014 से 2017 तक उन्होंने केंद्रीय रक्षा मंत्री के रूप में भी कार्य किया है, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें कि उनका जन्म जो हुआ था मनोहर पर्रिकर जी का 13 दिसंबर 1955 को हुआ था, गोवा के मापुसा गांव में हुआ था, ठीक है, मापुसा गांव में उनका जन्म हुआ था। और मनोहर पर्रिकर जी का पूरा नाम था दोस्तों मनोहर गोपाल कृष्ण पर्रिकर। देखिए मनोहर पर्रिकर जी उन्नीस सौ चौरानवे में गोवा की पणजी विधानसभा सीट से चुनाव जीतकर पहली बार विधायक बने थे और भारतीय जनता पार्टी से गोवा के मुख्यमंत्री बनने वाले वो पहले नेता थे। और 2014 से 17 तक भारत के रक्षा मंत्री कार्यकाल के दौरान उन्होंने यूपी से राज्यसभा के सांसद भी थे, ठीक है। और मनोहर पर्रिकर जी की पहचान एक ईमानदार, सादगी भरा जीवन जीने वाले नेताओं में से होती रही है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, मनोहर पर्रिकर जी का निधन हो गया, गोवा के मुख्यमंत्री थे, ठीक है। तो ये फैक्ट आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, महिला यूरोपियन टूर जीतने वाली दूसरी भारतीय महिला गोल्फर कौन बनी है? तो महिला यूरोपियन टूर जीतने वाली दूसरी भारतीय महिला गोल्फर बन गई हैं दीक्षा डागर, ऑप्शन सी, ठीक है, ये बन गई हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को प्लीज़ शेयर ज़रूर करें। आपको जितने अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ शेयर कर दें सभी दोस्तों के साथ, व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2019 में बसल में स्विस ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट किसने जीता है?
सी यू की, ऑप्शन सी। चीन की बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। सी यू की ने 17 मार्च को बेसल में स्विस ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट जीत लिया है। ठीक है, सी यू की। 2019 में दोहा में होने वाली एशियाई चैंपियनशिप के लिए किस जेवलिन थ्रोवर ने क्वालिफाई किया है? किस जेवलिन थ्रोवर ने, महिला जेवलिन थ्रोवर ने क्वालिफाई किया है? अन्नू रानी। ठीक है, अन्नू रानी। कौन सा भारतीय एथलीट टोक्यो ओलंपिक 2020 के लिए क्वालिफाई करने वाला पहला भारत का एथलीट बन गया है? K T Irfan, option B. देखिए दोस्तों, केरल के 29 वर्षीय एथलीट के टी इरफान ने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है और वह जापान के नोमी में एशियाई रेस वॉकिंग चैंपियनशिप में पुरुषों की 20 किलोमीटर की श्रेणी में चौथे स्थान पर रहे और उन्होंने अगले साल टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है। और दो अन्य भारतीय रेस वॉकर जिन्होंने विश्व चैंपियन के लिए क्वालिफाई किए हुए दविंदर सिंह और गणपति। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, भारत का पहला भ्रष्टाचार विरोधी लोकपाल कौन होगा? पिनाकी चंद्र घोष, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, पिनाकी चंद्र घोष भारत के पहले भ्रष्टाचार विरोधी लोकपाल लोकपाल होने की संभावना है। वह सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान सदस्य हैं। आपको बता दें कि 2013 में पारित लोकपाल अधिनियम में शीर्ष अधिकारियों और लोकसेवकों के खिलाफ भ्रष्टाचार की शिकायतों की जांच के लिए केंद्र में लोकपाल और राज्यों में लोकायुक्त स्थापित करने का प्रावधान है। तो भारत के पहले भ्रष्टाचार विरोधी लोकपाल कौन होंगे? पिनाकी चंद्र घोष, ऑप्शन सी। एशियाई युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2019 में भारतीय युवा टीम कुल 26 पदक के साथ पदक में कौन से स्थान पर रही है? सेकेंड नंबर पर, ऑप्शन बी, दूसरे स्थान पर। देखिए, हांगकांग में एशियन यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप में लड़कों की मेडले रिले टीम ने भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता है और भारतीय युवा टीम कुल 26 पदकों के साथ दूसरे स्थान पर रही और आठ स्वर्ण, इसमें से आठ स्वर्ण, नौ रजत और नौ कांस्य पदक शामिल हैं। और चीन जो है दोस्तों कुल 31 पदक के साथ पदक जीता, जिसमें 12 स्वर्ण, ग्यारह रजत और आठ कांस्य पदक शामिल हैं। ठीक है, तो पहले नंबर पर है चाइना और सेकंड नंबर पर इंडिया दूसरे स्थान पर, टोटल 26 मेडल। अगला क्वेश्चन है हमारा, मार्च 2019 में आईसीसी की नवीनतम वनडे रैंकिंग में बल्लेबाजों की सूची में पहले स्थान पर, फर्स्ट नंबर पर कौन है? विराट कोहली। भारतीय कप्तान जो है विराट कोहली और तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ने आईसीसी की ताज़ा वनडे रैंकिंग में शीर्ष स्थान बरकरार रखा है और कोहली बल्लेबाजों की सूची में पहले स्थान पर है, रोहित शर्मा दूसरे नंबर पर है और टीम रैंकिंग में भारत दूसरे, इंग्लैंड से पीछे है। ठीक है, टीम की बात करें तो भारत दूसरे नंबर पर है, इंग्लैंड से पीछे है। क्वेश्चन नाइन्थ है, डेरिल डी मेंटे का मार्च 2019 में निधन हो गया, वह प्रसिद्ध क्या थे?
पत्रकार, ऑप्शन ए। वरिष्ठ पत्रकार और पर्यावरण कार्यकर्ता डैरिल डी मंटे, जिन्होंने अंग्रेजी दैनिक समाचार पत्रों के साथ काम किया, उनका निधन हो गया है, ठीक है, पत्रकार थे। चिमन रॉय का मार्च 2019 में निधन हो गया, वह प्रसिद्ध क्या थे? चिमन रॉय प्रसिद्ध अभिनेता थे, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए, महान बंगाली फ़िल्म अभिनेता चिम चिन्मय राय कॉमिक भूमिकाओं में उत्कृष्टता के लिए जाने जाते हैं। दिल का दौरा पड़ने के बाद उनका निधन हो गया है। तो चिन्मय राय प्रसिद्ध अभिनेता थे। किसने मार्च 2019 में बीएनपी परिवा ओपन 2000 फाइनल ओपन फाइनल जीता है? तो 2019 में बीएनपी परिवा ओपन फाइनल जीता है डोमिनिक थियम, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, डोमिनिक थियम ने बीएनपी परिवा ओपन फाइनल में रोजर फेडरर को हराकर अपने करियर का सबसे बड़ा खिताब का दावा किया है और उन्होंने अपनी तीसरी अंतिम उपस्थिति में अपनी पहली एटीपी मास्टर्स 1000 ट्रॉफी हासिल की है और थियम ने रोजर फेडरर को रिकॉर्ड छठे बीएनपी परिवास ओपन के ताज से वंचित कर दिया है, ठीक है। भारत में उज्बेकिस्तान के सांस्कृतिक और पर्यटन राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? रितु बेरी को। देखिए दोस्तों, लोकप्रिय भारतीय फैशन डिजाइनर रितु बेरी को उज्बेकिस्तान के पर्यटन मंत्रालय द्वारा भारत में उज्बेकिस्तान के सांस्कृतिक और पर्यटन राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है और उनके कपड़ों की पंक्ति में संस्कृतियों को लुभाने के माध्यम से दोनों देशों के मध्य एक साथ लाने के प्रति उनका योगदान की मान्यता है और इस पद पर नियुक्त होने वाली पहली भारतीय हैं वो। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। डीडी महिला किसान पुरस्कार का पहला पुरस्कार किसने जीता? स्वाति सिंह ने जीता था। ऑप्शन भी करेक्ट था, सभी स्टूडेंट राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है हमारा। मार्च 2019 में उज्बेकिस्तान गणराज्य में भारत का पहला राजदूत, भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, वीडियो को शेयर जरूर करें दोस्तों अपने दोस्तों के साथ, जितने भी आपके पास व्हाट्सएप ग्रुप हैं, फेसबुक ग्रुप में, सभी जल्दी जल्दी शेयर कर दें वीडियो को ताकि सभी हेल्प हो सके। और कमेंट करके ज़रूर बताएं अपना आंसर, ठीक है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। ऑल द बेस्ट. जय हिंद, जय भारत।